प्रिय दर्शकों नमस्कार। चल रही कोविड महामारी के मद्देनज़र आपसे अनुरोध किया जाता है कि कोविड उपयुक्त व्यवहार का पालन अवश्य करें, जैसे कि मास्क पहनना, नियमित रूप से हाथ धोना, उचित शारीरिक सामाजिक दूरी बनाए रखना और भीड़ भाड़ वाली जगहों से बचना। आइए सुनते हैं आज के मुख्य समाचार। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र के ठेका श्रमिकों के लिए प्रयास कार्यक्रम आयोजित। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र का इस्पात दृष्टिदान आई बैंक दृष्टिबाधित लोगों के लिए आशा की किरण बना। और अन्नपूर्णा महाराणा राष्ट्र की एक देशभक्त। अब समाचार विस्तार से। ठेका श्रमिकों के लिए जागरूकता कार्यक्रम प्रयास का उनचालीसवां सत्र 12 अक्टूबर 2021 को SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र के एचआरडीसी में आयोजित किया गया। इस कार्यक्रम में संयंत्र की विभिन्न इकाइयों से जुड़े कुल 18 ठेका श्रमिकों ने भाग लिया। महाप्रबंधक कार्मिक सीएलसी श्री सीजी रामलिंगम ने विचार विमर्श सत्र में लाभ, ईएसआई और भविष्य निधि आदि जैसे वैधानिक प्रावधानों से संबंधित ठेका श्रमिकों के विभिन्न शंकाओं को स्पष्ट किया। सुरक्षा पर विशेष जोर दिया गया और व्यवहार आधारित सुरक्षा पर भी एक सत्र रखा गया, जिसे वरिष्ठ प्रबंधक कार्मिक सीएलसी श्री अविनाश द्वारा लिया गया। उन्होंने कार्यस्थल पर सुरक्षित कार्य प्रक्रियाओं और सुरक्षा से संबंधित भूमिकाओं और जिम्मेदारियों के महत्व पर प्रकाश डाला। कार्यपालक सहायक कार्मिक सीएलसी सुश्री सावित्री साहू ने प्रतिभागियों को अधिकारों, लाभों, जिम्मेदारियों और वेतन संरचना, बैंक भुगतान, वेतन पर्ची, ईएसआई और पीएफ कवरेज, चिकित्सा लाभ आदि जैसे मुद्दों पर जानकारी दी। प्रबंधक कार्मिक सीएलसी सुश्री संगीता एम सिंदूर ने फिल्मों, वीडियो क्लिपिंग और कहानियों के माध्यम से एसए 8000 के विभिन्न प्रावधानों जैसे बाल श्रम, बंधुआ मजदूर, स्वास्थ्य और सुरक्षित कार्य परिवेश, अधिकार, भेदभाव, काम के घंटे, सुरक्षा, मजदूरी आदि के प्रावधान को समझाया।
श्रम निरीक्षक कार्मिक सीएलसी श्री बीसी साहू और सीएलसी की टीम ने कार्यक्रम का संचालन किया। विशेष रूप से प्रयास एक संचार कार्यक्रम है, जिसे RSP द्वारा RSP में काम करने वाले ठेका श्रमिकों के कल्याण के लिए आयोजित किया जाता है, जिसमें मानकों और प्रावधानों को सरल और स्पष्ट तरीके से समझाया जाता है। इस योजना के तहत अब तक 5006 ठेका श्रमिकों को शामिल किया जा चुका है। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र RSP के इस्पात जनरल अस्पताल आईजीएच में संचालित इस्पात दृष्टिदान नेत्र बैंक दृष्टिविहीन व्यक्तियों के लिए आशा की किरण बन गई है। उल्लेखनीय है कि अस्पताल कॉर्नियल रिट्रीवल प्रोग्राम एचसीआरपी के तहत अप्रैल 2014 में स्थापित नेत्र बैंक ने अब तक 1514 कॉर्निया संग्रह और 1126 का प्रत्यारोपण किया है। चालू कैलेंडर वर्ष में नेत्र बैंक को अब तक 104 कॉर्निया दान में मिले हैं, जिनमें से 60 का प्रत्यारोपण किया गया, जिनसे इन सारे लोगों के आंखों की रोशनी बहाल हो पाई है। विशेष रूप से यह नेत्र बैंक एक गैर सरकारी संगठन नेत्र बैंक दृष्टिदान के सहयोग से चलाया जा रहा है। यह कॉर्निया संग्रह के लिए अमूल्य विशेषज्ञ सर्जिकल हस्तक्षेप प्रदान कर रहा है। गौरतलब है कि इस्पात दृष्टिदान नेत्र बैंक अत्याधुनिक सुविधाओं और उपकरणों से लैस है और कॉर्निया ट्रांसप्लांट करके अपूर्णीय नेत्र रोग वाले व्यक्तियों की दृष्टि बहाल करने में सफल रहा है। आज़ादी का अमृत महोत्सव समारोह के तहत SAIL Rourkela steel plant Odisha के कुछ प्रसिद्ध और कुछ कम जाने माने स्वतंत्रता सेनानियों पर समाचारों की एक कड़ी प्रस्तुत कर रहा है। आज का व्यक्तित्व है अन्नपूर्णा महाराणा। 3 नवंबर 1917 को ओडिशा में जन्मी अन्नपूर्णा महाराणा रमा देवी और गोपबंधु चौधरी की दूसरी संतान थी, जिन्होंने 14 साल की उम्र से ही स्वतंत्रता संग्राम में सक्रिय रूप से भाग लेना शुरू कर दिया था। पुरी से भद्रक तक ओडिशा के बीच से गुजर रहे गांधी जी के हरिजन पदयात्रा में वे शामिल हुई थीं। उन्हें भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान अगस्त 1942 सहित कई बार अंग्रेजों द्वारा गिरफ्तार किया गया था। स्वतंत्रता के बाद महाराणा भारत में महिलाओं और बच्चों की आवाज़ बनी और उनके उत्थान के लिए काम किया। उन्होंने रायगढ़ जिले में आदिवासी बच्चों के लिए एक स्कूल भी खोला। वे भूदान आंदोलन से भी जुड़ी और आगे चलकर चंबल घाटी के डकैतों को मुख्यधारा से जोड़ने के लिए अभियान चलाया।
2012 में ओडिशा के केंद्रीय विश्वविद्यालय ने महाराणा को मानद उपाधि से सम्मानित किया। 31 दिसंबर 2012 को छियानवे वर्ष की आयु में उनका निधन हो गया। अंत में हम दर्शकों के लिए मलेरिया, डेंगू और चिकनगुनिया से बचाव संबंधी कुछ महत्वपूर्ण टिप्स देना चाहेंगे। आसपास के क्षेत्रों में जल संचय और जल जमाव को रोकने से बचें। पानी की टंकियों, कूलर, रेफ्रिजरेटर, ड्रिप ट्रे की साप्ताहिक सफाई सुनिश्चित करें। पानी के कंटेनरों और गली ट्रैप को अच्छी तरह से ढककर रखें। मच्छरों के प्रजनन क्षेत्रों को कीटाणु रहित करें और मच्छरदानी का उपयोग करें। सुरक्षित रहें और स्वस्थ रहें और राउरकेला को एक बेहतर सुरक्षित स्थान बनाएं। इसी के साथ आज का हिंदी समाचार बुलेटिन यहीं समाप्त होता है। नमस्कार।